कल रात सपने में बाबूजी आए थे। मेरे सर माथे को सहलाते हुए उन्होंने कहा था, इतने चुप और उदास क्यों रहा करते हो? मैं, तुम्हारी माँ और तुम्हारा बड़ा भाई सब तुम्हारे आसपास ही तो रहा करते हैं। वो दरवाज़ा का आम का वह पेड़ याद है? तुम्हारे बचपन के दिनों मैंने ही लगाया था उसे। वह भी तुम्हारी तरह अब कितना बड़ा हो गया है रे। आगे अब जब कभी मैं तुझे याद आऊँ और तुम्हारे भीतर रुआंसेपन का भाव भरने लगे तो उस आम के पेड़ की छां में कुछ पल बैठकर देखना, तुम्हें अपने सर माथे पर मेरी हथेलियों के स्पर्श का सघन एहसास होगा, जैसे मैं तुम्हारे आसपास ही हूँ। आँगन के ओसारे के उस कोने में जो खजूर की चटाई रखी है ना, वो तेरी माँ के हाथों की बनी है। एक पहर रात ही उठकर चटाई बुना करती थी तुम्हारी माँ। महीनों की मेहनत से बनी है यह खजूर की चटाई। सो जब कभी माँ की याद में तेरी आँखें डब डब हो जाए तो आँगन की धूप में इस चटाई को बिछाकर सो जाना। तुम्हें लगेगा तुम चटाई पर नहीं, माँ की गोद में ही सो रहे हो। बड़े भाई की कमी कितनी सालती है, हमें शिद्दत से पता है। होली और दिवाली त्योहार पर जब भैया की याद टीसने लगे, अपनी आँखें बंद कर दबे पाँव अपने भीतर उतरना, भैया का मुस्कुराता चेहरा तुम्हारे सामने होगा। सुनो, अब और आगे कभी उदास मत होना मेरे बेटे, हमें भी यहाँ बहुत दुख होता है। अब तक मेरी नींद खुल चुकी थी और सपनों की दुनिया से बाहर हो गया था, पर जगने के देर बाद तक अपने माथे पर बाबूजी के स्पर्श को महसूस करता रहा मैं। सुरेश वर्मा द्वारा रचित।